नमस्कार दोस्तों, आज की कक्षा में आपका उन्हा स्वागत है हमारा जो टॉपिक अभी चल रहा है वो क्रशी के प्रकार है आज हम दो क्रशी प्रकारों के बारे में अध्यन करेंगे जिन में पहले हम अध्यन करेंगे व्यापारिक बागाती या रोपन क्रशी और दूसरा हम अध्यन करेंगे इसी शंखिला में पहले तो हम रोपन बागाती क्रशी का अध्यन करेंगे और भूम अध्यसागी क्रशी का अध्यन करेंगे सबसे पहले हम रापरिक बागति क्रशी और ओपन क्रशी करते हैं इस प्रकार की जो क्रशी है वो उष्ण जथा उपोश्ण कटी बन दिये देशों में की जाती है इस क्रशी में रबड, चाय, गंडा, कहवा, केला, कपास, तंबाकू, कोको, आदी की क्रशी की जाती तो कुछ तो इसमें पेप्रदार्थ हैं, जैसे चाय है, कहवा है, तंबाकू है, कोको है, तो पेप्रदार्थ हैं, और रबर है, इधर सा गंडा है, केला है, कपास, यह भी नगदी फस्लों के रूप में जाने जाती तो यह सबी प्रस्लों की खेती में वहापर बागाती रॉयत्वर उपन क्रशी में की जाते हैं, तो जिन शित्रों में क्रशी की जाती है, वहाँ पर पहले इस्थानी लोग क्रशी कार्य करते थे तो जितने भी पहले उष्ण पोश्ण कटी बंदी अधिकाश देश थे इस प्रशी करने वाले वह सभी उपनिवेश नहीं थे तब तक स्थानी लोग वहाँ पर कारे करते थे लेकिन जब उपनिवेश बने तो यूरोपी लोग वहाँ पर आये और उन्हें अपना उपनिवे कोफी खेटी भी की जाती है चायके बड़े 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 बागान होते हैं तो इसे आहिए तो क्यूंकि इनके लेखान होते हैं कोफी का बगीच चाए यह तो चाय का बगीचा है से इस तरह से और भगीचों में जो क्रशी लगाईजि की जाती है इसे क्रशी उस्ष्ण कटी बंदे देशों में इसका क्रणार हम हम देखते हैं इस प्रकार की घ्रषी लेटिन अमेरीका में लेतिन अमेरिका में कुण कुण शित्र हैं? मेकसिको, मद्य अमेरिका और दक्ष्न अमेरिका में की जाती है इन शित्रों में जो मुख्य हैं वो हैं पश्ची में दीब समू में क्यूबा, जमेका, प्योटोरिको, हॉंडुरास, ग्वाटेमाला, कोस्टारिका, आदी प्रमुक देशों में इस प्रकार की क्रशी होती है एशिया में हम आते हैं तो एशिया में दक्षन दक्षन पूद्वी भाग जिन में भारत है, श्री लंका है, म्यामार है, थाइलेंड है, मलेशिया है, इंडोनेशिया है, वियतनाम है, कंबोडिया है, आदी भागों में इस प्रकार की क्रशी की जाती है अफ्रिका में हम जाये तो वहाँ पर गिनी तट, घाना, यूगांडा, आइवरी कोस्ट, जाइरे, कीनिया, इथोपिया, तंजानिया, मालागासी, नाइजीरिया, आधी देशों में इस प्रकार की रोपन, बागाती क्रशी की जाती है तो, चाय के बागान होते हैं, कॉफी के बागान होते हैं, केले का बगीज आप देख रहें, यहाँ पर एक केले का बगीजा हैं, केले की फसल का उत्क परदन किया जाती है इन समझ शेत्रों में बागान, मुल्त, विदेशियों जिन में यूरोपी लोगों की प्रधानता रही है के द्वरा विक्सित किये गए आपको मैंने बताए था कि यह एक शेत्र जब तक उपनिवेश नहीं थी यहां पर इस प्रकार की क्रशी साधान इस्तर पर की जाती थी लेकिन जब यह उपनिवेश बने यूरोपी लोग यहां पर आये तो उन्हों देखा किसे काफिदिक फाइदा है मुद्रारजन हो सकता है तो उन्होंने यहां पर अपनी पूझी लगई और जो श्रमिक थे वो इस्तानी ही थे इस्थानी लोगों को इस्टमीकों गुरूप में काम लिया केवल अपने पूजी और तक्नीके का इस्तेमाल गूपे लोगों के द्वारा यहां पर किया गया मलीशिया, भारत, शीलंका, पशी में दीप समू में चाय, रबर, केला, गन्ना की बगीचे अगरिजों के द्वारा लगाए गए फ्रेंच लोगों के द्वारा पश्य मित्रिका में केमरून तथा आईवरी कोस्ट में कोको तथा कोफी के बागान लगाए गए इंडोनेशिया में डच लोगों ने गन्ने का रोपन किया, ब्राजिल में फजेंडा, कोफी के बागानों को वहाँ पर फजेंडा के नाम से जाना जाता है, काफी मत्तपों है तो जो ब्राजिल में फजेंडा हैं वो पूर्द गल्यों के द्वारा लगाये गया और फिलिपिन्स में नारियल इस्पनिश लोगों के द्वारा लगाये गया तो यहां पर आप देख रहे हैं कि लगबग जहां जहां पर भी उष्ट कटी बंदी बागाती क्रशी की जाती है वहां सबी स्थालों पर यूरोपियन लोगों के द्वारा ही इस प्रकार की क्रशी को विक्सित किया गया उसे व्यापरी की स्थर पर लाया गया अब यहां की जल्वाई सम्मध विशेशता है देखते हैं जो कि उष्ट कटी बंदी देशों में की जाती है इसलिए आउच्छे तापमान जो की 22-27 डिग्री सेंटिक वार्षिक वार्षिक उसत रहता है वर्षा नियमित होती है कुछ भागों में तो प्रतिदिन वार्ष वर्षा भी अधिक मातरा में होनी चाहिए तो यह भी इसके व्यापार सफ्ट करती हैं इसकी विषेश्टें देखते हम कि इस स्केषिक में एक फसल की प्रदानता हुती है जैसे कर चाय उगई जा रही है तो चाय चाय उगई जाए जोंग जारी तो चाय उगई जारी बहा यहां पर उच्ष प्रबंदन उच्छ विज्यानिक ज्यान और अधिक पोधी आवश्च था होती है तो चुंकि इस प्रकार की प्रशी उती मैं रोपन पद्धति का प्रियोग किया जाता है जो तक्निकी है काफी मरत्व रखती है जो पूध्यानिक ज्यान् चाहिए प्रबं तो फिर जो पूझी रगाई गई है वो सारी की सारी समाप्त हो जाएगी खत्रे में पढ़ जाएगी उच्छी प्रबंदन, उच्छी गनिक ज्यान और अधिक पूझी के आउशकता होती है करशी के लिए बड़े बड़े फार्म होते हैं श्रम की अधिक आउशकता होती है श्रम भी चाहिए होता है जैसे चाय है अब चाय की खती के लिए पत्तियों को एक एक करके चुनना पड़ता है तो एक एक पत्ति को चुणने के लिए बड़ी मातरा में शम की आउशक्ता होती है इसी प्रकार से रबर है तो रबर के जो पेड़ से उससे दूध एक त्थित किया जाता है उसके लिए भी बड़ी मात्रा में श्रम की आउशक्ता होती है तो श्रम भी कुशल श्रम चाहिए अन्यता कुशल श्रमिकों को इस प्रकार के कारे में लगा दिये जाएगा तो वे सारी फसल को नेश्टोर बरबाद भी कर सकते हैं और इसका जो क्रशी का दिकांश उत्पद करनों की आवशक्ता रेती तो इन्हें वहीं पर ही स्तापित कर दिया जाता है यानि ओफिस भी है करेने का रहना के आवास भी है असल को चांटना सुखाना पेक करना आदी के समस्थ जो पेकिंग वगधा की चीज़े हैं जोकार खाना वो भी वहीं पर होता है प्रशी फार अधर पूजी फार्शी में देशों की लगीए एवरूपी देशों की है तथा श्रम इस्थान ये होता है श्रम वही है एक और नहीं के लोग है यह करेवाई के वहायों से बाजार नहीं पाता है तो बाजार के भावेव से एक रशी बहुत अधिक प्रभावित रहती है त्योंकि जो प्रत्य कुद प्रादन है। उसका जो मुख्य उद्धेश है केवल बाजार होता है। प्रमुख बागति क्रशी के जो देश हैं वो कौन-कौन से हैं अभी आखिन मेटिन अमेरिका बता पोको, गन्ना, पकेला तथा रवर के बागान यहां पर लगाए गए हैं, विश्व के कुल कहवे का 55 परतिशस अधिक लेटिन अमेरिकी देशों से प्राप्त होता है, ब्राजील, कोलंबिया और मेक्सिको के पठार पर कहवे का उत्पदन किया जाता है, ब्राजील का जो कोफी, दूसरी है गन्ना, तीसरी है केला, इन तीनों फसलों के लिए परशी में देव समू के देश जाने जाते हैं, इसके परशात आता है एशिया, एशिया के दक्षणी और दक्षणी पूरी भागों में बगतिक रशी की जाती है, जिन में भारत है, श्री लंका है, मले है, मियामार है, इंडोनेशिया है, वियतनाम है, कमबोडिया है, आदी में बगतिक रशी की जाती है, यहां पर चाय, कहवा, नारियल, कोको, रबर, केला, आदी के बगान लगाए गए हैं, विश्व का 90% प्रकतिक रबर और 70% चाय का उत्पादन इनी देशों में होता है, यहां पर हम देख सकते हैं कि दक्षण भारत में करनाटक है, केरल है, यहां पर तो रबर उत्पदित किया जाता है, उत्तर पूरी भारत में चाय की खिती की जाती है, अफरीका में गिनी, घाना, आइवरी कोस्ट, जाइरे, कीनिया, इथोपिया, ताना, तंजानिया, माला गासी, यूगांडा, आधी देशों में इस प्रकार की क्रशी होती है, और जो अफरीकी देश ने कहवा, चाय, कोको, केला, रबर, गन्ना, आधी, पदन के लिए पर सिद्ध माने जाते हैं, गिनी के तट पर मद्दे तथा पूरी अफरीका की उच्छ भूमी पर कहवा, च जाय, केला, और कोको के बागान है, आइवरी कोस्ट, जायरे, कीनिया, इथोपिया, तंजानिया, मलागासी में कहवा होता है, कीनिया, मालावी, यूगांडा, तंजानिया में चाय के बागान है, जायरे वर नाइजीरिया में रबर उत्पदित किया जाता है, अफरीकी दे इन्हों ने अपनी पूजी और तकनीकी और ग्यान का समावेश किया जो अब देख रहे तेन मुख्य शित्र है इस प्रकार की क्रशी के एक लेटिन अमेरिका जिसमें मेक्सिको पश्षी विदीब समू और दक्ष्ट अमेरिका के ब्राजील या फिर जो इसके पश्षी की कोको की क्रशी की जाती है यहां पर यह जो प्यूबाज अमेका प्यूटोरी कोको स्वरी का घाना है यहां पर केला गन्ना अधिक कोफी की क्रशी की जाती है यहां पर गिमी और घना के तरफ पर आ जाते हैं यहां पर रबर और ओयल पाम अधिकी खिजी की जाती है पूरों कमोडिया थाइलेंड इंडोनेशिया श्री लंका भारत यहां पर चाय रबर कोफी अधिक रशी की जाती तो बहुते बहुत किनी शेत्र हो गए पहला तो यह प्रेटे अमेरिका वाला जिसमें पश्चिमी दीब समूर मेक्सिको और ब्राजील अधिक शेत्र आते हैं दूसरा व्यापारिक बागाती क्रशी की जाती है दोस्तों व्यापारिक बागाती क्रशी के बाद हम अध्यन करेंगे भूमद्य सागरी क्रशी का देव अपने जलवाय प्रदेशों के बारे में पढ़ा था तो भूमद्य सागरी जलवाय के बारे में विस्तार सद्दन किया था भ पच्छवा पउनों के प्रपाउंस से वर्षा होती है यह ऐसी जलवाई हो जिसमें ग्रिश्वकाल शुष्क होता है तापन अधिक पाय जाता है और शीदकाल ठंडा और आद्र होता है जहां पर पच्छवा पउनों से वर्षा होती है शीदकाल में तो इस क्रशी का जो जो इस शित्र में जो क्रशी की जाती है उसे भूमद्द सागरी क्रशी के नाम से जाना जाता है इस क्रशी का विस्तार 30-40 दिगर अक्षांचों के मध्य महादिपों के पश्चिमी बागों में है यह क्रशी सगन उच्च विशेशी करत और अधिक फसल विवित्ता वाली होती है रस्दार फलों का उत्पादन और पशु पलन भी इसमें किया जाता है इस प्रकार की भूमद्द सागरी क्रशी भूमे को विश्व की फलोग्द्यान भूमी भी कहा जाता है विश्व के सरा बुद्यों का हरदे भी यहीं पर है यहाँ पर शुष के दशाओं में या गर्मी वाली दशाओं में यहाँ पर फलों की करशी भी की जाती रजदार फल भी उगाई जाते हैं यहाँ गेहु जो आधीक फसले भी उगाई जाती है टमाटा रादी के क्रशी भी यहां पर की जाती तो विवित्ता वाली क्रशी यहां पर है और जो वर्षा होती है वो शीत काल में होती है तो विविन प्रकार के फलों का पदन भी होता है अंगूर भी यहां पर उखाए जाते हैं इसलिए विश्व के शराब उद्यों का रदी शर्दी की रितु पाई जाती है तो इसम्में देखिए आप यहां पर खजूर भी उगाया जाएगा यहां पर जेतुन की क्रशी भी की जाती है जेतून के शाथ अंगूर की प्रशी भी की जाती है अंग्या अंजीर भी यहां पुरुगाई जाते हैं विश्व का लगबग 90-30 अधिक अंजीर और जेतुन तो भूम अद्द साग्री देशों से ही प्राप्त होता है और फ्रांस में अंगूर से शराप बना जाती उच्छी कोटी की शराप दिन्मित हो उसत वाशिक वर्षा 25-25 cm के लगबग होती है ततवर्ती और परवती भागों में वर्षा अधिक होती है सर्दियों में उसत तापान 5-10 दिगरी के सेलसियस के बीच और गर्मी में तापान 21-17 दिगरी सेलसियस के मद्द में होता है तो जो भूमर्द साग्री जलवाई हु अधिक उत्तम जलवाई हुए वह भूमर्द सागरी जलवाई हुई मानी जाती और इसी करण से यहां पर क्रशी संबन्दी विवित्ताओं का विकास भी हुआ है वित्रन हम देखते हैं तर्टवर्ती भागों में इस्पेन, फ्रांस, टर्की, इटली, सीरिया, लेबनान, इजराइल, मौरको, अलजीरिया, टूनीशिया, यहां पहले भी पढ़ चुके जब हमने बूमर्द सागरी जलवाई हुए उन्ही भागों में बूमर्द सागरी परशी की जाती है इसके लावा केलेफोन की घाटी, मद्य चीली, दक्षनी परशी में अफ्रीका और दक्ष इस लिए आंतरिक भागों में दिर्वाकरशी इसका स्वरूप है और तर्टी भागों में व्यापरिक इसका स्वरूप है इसका स्वरूप है यह तने भी देश हैं अभी आपको मैं बताया था स्पैन, प्रांस, टर्की, इटली, सीरिया, लेबनान, इद्राइल, मोरको, अ अध्य चीली और यहां दक्षणी पश्ची में अफ्रीका और यह दक्षणी ऑस्टेलिया इन सभी भागों में रूम अध्य साधुरी दर्शी की जाती है इसके विशेस्ता हैं देखते हैं खाद्यानों के साथ-साथ पश्चु पलन भी किया जाता है तो खाद्यान तो गय जाती है तो जो गर्मिक रितु होती उसमें वर्शा नहीं होती तो वहां पर सिचाई का साहरा लिया जाता है और शीत काल में वर्शा होती तो दुरान गेहुर जो मक्का अधी उगाई जाते हैं अधिकतर क्रशी का उत्देश्य व्यापार होता है अब आपको मनें बताए फलों की क्रशी जिनमें खटे और अजदार फल जैसे अंगूर, जेतून, खुबानी, संत्रा, नीम्बू, अंजीर आधी की क्रशी बहुत ताइस से की जाती है क्योंकि जलवाई उनकी उत्दन के अनुकूल है तो मुक्रोप से जो ग्रीश में रितु है वो उनके लिए अ पशू पलन भी होता है क्योंकि वहां पर उच मात्रा में जो प्रशी निर्वा प्रकार के ले लेती है यह देखिए यह अंजीर है यह जो फल आपको दिखाए दे रहा है चोटा चोटा यह अंजीर का फल है इसको पकने के बाद सुखा करके इसको क्रत्री विदिश से प्र खुआंचा एक अच्छा और उत्करिश्ट मना जाता है जेतुन का तेग और यह है अंगूर जिनकी क्षेटी भी मद्रशागरी क्षेतर में की जाती ही तो यह 3 यहां की मुख्य जो है वो उपज है यह हो अंजीर और यह हो गया जेतुन और यह अंगूर यह आंकी प्रधा विश्व बाजार में कीमतों का उतार चड़ाओ आदिसे प्रभावित होती है भूमद्य सागरी देश अंजीर, जेतून और उच्छी कोटी की शराब उत्पदन में एक अधिकार रखते हैं इन प्रदेशों में क्रशी के चार सुरुप विक्सित हो गई है भूमद्य सागरी जलवायू फ़लों की क्रशी के लिए नुकूलतम है खटे और रज़दार फ़लों के लिए अभी आपको बताया था मैंने यहाँ एक उच्छे विशेशी क्रट क्रशी की रूप में विक्सित हो गई है भूमद्य सागरी क्रशी में फलोद्यान निम्न भूमी से लेकर के पहाड़ी ढ़लों तक विक्सित होए है जेतून, अंजीर, नीबू, संत्रा, खुबानी, अंगूर इस क्रशी की पहचान है इसके बारे में हम चर्चा कर चुके हैं अभी इसके बार अंगूर की क्रशी है अंगूर की क्रशी भी आपर काफेदीक पात्रा में विक्सित होई है और विश्यों के सबसे सर्वच्च कोटी की जो शराब है वो इनी देशों में बनाई जाती है फ्रांस का राश्टी उढ़्ध हो गए इस क्रशी में विविन इस्थान ओपर अंगूर की ग्रशी विविन गूपों में विख्सित उई है इसके रस्त से उच्च कोटी की शराब भी बनाई जाती है फ्रांस में यह एक राश्टे उढ़ी होगे निमने कोटी के अंगूरों से किश्मिश बनाई जाती है युनान, टर्की तता केलिफोर्मिया किश्मिश के बड़े निर्या तक है स्वचाकाश, तेज धूब, गर्मियों का मोसम अंगूर की ग्रशी के लिए उतकरष्ट वातावरन प्रस्तुप करते हैं तो ये जो वातावरन है, सवचाकाश, तेज दूप, गर्मियों का मोसम, ये अंगूर ही नहीं, बाकी सेश सभी खटे उरसदार फलों के उत्पदन के लिए भी उत्रेश्ट वातावन प्रस्तुप करता है, उस्टेलिया और अफरिका का केप तांत में भी अंगूर उगाया जाता है, तो जो विश्व के सबसे उत्तम कोटी की शराव होती है, फ्रांस में प्रदित की जाती है, और वहें से विश्व के विविन भागों को निरियाद की जाती है, सर उत्तम कोटी की जो शराव होती है, खाद्यान और सबजियां, खाद्यान सबजियां भी उगाय जा मक्क वी उगाय जाता है इतली इस्पेंज और फ्रांस में चामल भी उगाय जाता है बीनस मसूर प्याज काजर टमाटर फि यहां पर उगाय जाता है सीमित पशुपालन वेसे यहां पर पशुपालन के लिए अवशक दशाएं नहीं है लेकिन आंद्रेक शूश के भागों में जो थोड़ी बहुत है घास विक्सित हो जाती है प्लोवर अलफाफा अन्य फलीदार घास उपती है इटली के लोंबार्डी के मेदान केलिफोन एक सांडेबा की सांडेबार्न ही दुपालन पर ख्षुपालन है लोह जंतरती है और केलिफोन पशाएं लेकिन पर भीच्छे विक्सित विक्सित नहीं हो पाया है दोस्तों इस प्रकार यह प्शुपालन विश्ष्चैर विक्षिय विछ्में प्रकार 22 अंद धी इन दी को दो वोगल बोगलए कि विवितता हो यहां पर पर पशुपलन तिनों से रूप देखने को मिलते हैं ये अंगूर जेतुन फल इनकी क्रशी होगे हूई और निर्वाप रूप हो गया और पशुप यहां पर कीए जाता तिनों सुरूप यहां पर देखने को मिलते हैं येज इन महादिकों के विक्सीत भागों में बड़े नगर विद्धे मान देशित कैलिफोर्णिया थे घ्ट्ष और रख्षयाई अफ्रिपांग भी बड़े नगर हैं ये तो इस प्रकार से जो भुमध्य सागरी और विशिष्ट कर रूप लिए हैं और यहां पर तीनों प्रकार करशी का यांद देखने को मिल जाता है निर्वा, व्यापारी और अशुपालाई तो इस प्रकार से हमने आज दो प्रकारी करशी बारे मत्धन किया एक तो व्यापारीक बागाती रोपन करशी और दूसरा भूम अद्धे सागली करशी दन्यवाद